Yes. So T F, so T naught F was the freezing point of the pure solvent. आपने जब उसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को डाल दिया, वो आपका क्या बन गया? T F. T F was freezing point when non volatile solute is dissolved, है ना। तो डिफरेंस कितना होगा? पहले ज़्यादा था ना, मैं जैसे आपको एग्जांपल दे रहा था जीरो डिग्री सेल्सियस, अभी क्या हो गया वो minus two minus three, so zero से कम हो गया ना, इसलिए ज़्यादा माइनस कम करते हैं ना। वहाँ पे क्या कर रहे थे बॉइलिंग पॉइंट में? बॉइलिंग पॉइंट में T naught B minus T B कर रहे थे, sorry T B minus T naught B कर रहे थे, बट यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, T naught F minus T F करेंगे, समझ गए। तो T B minus T naught B क्यों कर रहे थे? क्योंकि पहले कम था, अभी ज़्यादा हो गया बॉइलिंग पॉइंट डालने के बाद, इसलिए फाइनल माइनस इनिशियल, और यहाँ पे इनिशियल माइनस फाइनल, समझ गए, ठीक है। So this is a formula for freezing point. हाँ अगेन और एक बात, सो डेल्टा टी एफ किसके ऊपर डिपेंड करता है गाइस? अगेन जैसे डेल्टा टी बी है वैसे डेल्टा टी एफ डिपेंड करता है किसके ऊपर? मोलालिटी के ऊपर। सेम फॉर्मूला दोनों का ऑलमोस्ट। एंड यहाँ पे कांस्टेंट लाने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? के एफ यूज करते हैं, के एफ इंटू एम, ठीक है। और यहाँ पे आपको बताया था कि कभी-कभी आई वैल्यू दिखता है, कभी-कभी नहीं दिखता। ये आई का जो है ना पैराडॉक्स है ना, आपको आगे चल के समझाऊंगा, है ना, सीक्रेट है अभी के लिए, ठीक है। So delta T F is equal to general formula क्या है guys, I into K F into M. What is K F? K B जैसे के एफ भी होता है। के बी क्या था? मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट। ये क्या होगा? मोलाल डिप्रेशन कांस्टेंट होगा। क्या होगा गाइस? मोलाल डिप्रेशन कांस्टेंट। और, और एक नाम भी है इसका, it is also called as cryoscopic constant. क्या बोलते हैं? Cryoscopic constant. Cryo, cryoscopic means, uh, जो ठंडा से रिलेटेड है, है ना, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, ठीक है। एक हो गया क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट और एक हो गया मोलाल डिप्रेशन कांस्टेंट। उसका नाम क्या था? मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट। किसका नाम? केबी, मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट या तो आपका एबिलोस्कोपिक कांस्टेंट, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये उसका फॉर्मूला है, delta T F is equal to I into K F into M. This formula has to be remembered. Final formula लिख दे रहा हूँ एक बार, delta T F is equal to I into K F into M, ठीक है। आई का जो है हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। इसके ग्राफ भी देखिए क्या हो गया। देखिए लिक्विड सॉल्वेंट था, ठीक है, लिक्विड सॉल्वेंट का ग्राफ है, ठीक है। एंड उसके बाद आप, हम्म, तो अगर ये फ्रोजन होता ना, फ्रोजन सॉल्वेंट होता तो कितना बनता है, ऐसे होता है ना। एंड सॉल्यूशन का कैसे हुआ है, ऐसे देखिए आप डिफरेंस देखिए दोनों के बीच में, एक टी एफ है और एक टी नॉट एफ है। तो ये जो है लिक्विड सॉल्वेंट जो यहाँ पर होता था वो यहाँ, यहाँ से लेके फ्रीज होना शुरू होता, यहाँ से लेके ये पॉइंट से, कहाँ से लेके फ्रीज होता है? यहाँ से। इसलिए देखिए लिक्विड सॉल्वेंट क्या बन रहा है? फ्रोजन सॉल्वेंट बन रहा है। ये पॉइंट से पॉइंट ए मान लीजिए, ए पॉइंट से ऐसे हो रहा है। बट आप अगर सॉल्यूशन बना दिए तो जितना जल्दी फ्रीज हो रहा था, मान लीजिए आपका टेम्परेचर मान लीजिए फिफ्टी डिग्री सेल्सियस है, टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है, ये सिक्सटी मान लीजिए, ये आपका थर्टी मान लीजिए, ऐसे ट्वेंटी मान लीजिए, जीरो मान लीजिए, ठीक है। सो जो फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज हो रहा था, अभी सॉल्यूशन का किसमें फ्रीज होगा? देखिए थर्टी में फ्रीज होगा ना, थर्टी के बराबर है ना। तो ये पॉइंट दोनों पॉइंट मिल रहे हैं यहाँ पे, सॉल्यूशन यहाँ पे क्या होगा? फ्रीज होगा यहाँ पे, समझ गए। तो ये पॉइंट यहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पे फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पे होना चाहिए था ओरिजिनली, कहाँ पे हो रहा है? थर्टी पे हो रहा है। लिक्विड सॉल्वेंट यहाँ पे होना चाहिए था, सॉल्यूशन यहाँ पर होगा। तो डिफरेंस कितना है? डेल्टा टी एफ डिफरेंस है, देख रहे हैं ना डिफरेंस, समझ गए। बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस इस तरफ था, फ्रीजिंग पॉइंट का डिफरेंस पीछे की तरफ है, क्योंकि फ्रीजिंग पॉइंट यहाँ पे क्या हो रहा है? कम हो रहा है। ग्राफ समझ गए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Next concept, osmotic pressure. So the last colligative property, osmotic pressure. तो what is osmosis first of all, ये आप सब जानते हो। Osmosis is a spontaneous movement of water across a semi permeable membrane from an area of low solute concentration to an area of high solute concentration, है ना। बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, जैसे कि समर में पिकल वगैरह बनाते हैं, अचार, तो उसमें क्या करते हैं, मान लीजिए आम का अचार बना रहे हैं, तो क्या करेंगे, आम को पीस पीस में काट के they put in the ना मसाला, जिसमें आपका concentrated solution of salt, brine solution रहेगा, brine means your N A C L, plus कुछ मसाला वगैरह रहेगा, नमक ज़्यादा रहता है उसमें, तेल रहता है ना। So when it is put, you know what happens, because बाहर का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, नमक के अंदर जितने सारे पानी है वो सारे के सारे पानी, because अंदर का कॉन्सेंट्रेशन I mean कम है, बाहर का कॉन्सेंट्रेशन देखिए आप बाहर अंदर मतलब आप समझने के लिए ट्राई कीजिए, आम को किसमें डाला गया है, कंटेनर में डाला गया। कंटेनर में क्या है आपका ब्राइन सॉल्यूशन है, पूरा कॉन्सेंट्रेटेड, पानी उसमें बहुत कम है। लेकिन आम के अंदर पानी रहता है ना, आम या नहीं, आम ही नहीं, आप जितना भी ये लेंगे फ्रूट्स वगैरह मैक्सिमम है ना, water is almost natural content in that. तो वो क्या होगा, पानी because बाहर की तरफ ज़्यादा है, आई मीन अंदर में ज़्यादा है आम के अंदर एंड बाहर में कम है, तो क्या करेंगे, वो आम का जो लेयर है जहाँ से काटा गया है, that will behave as a semi permeable membrane and वो सारे के सारे आम का पानी बाहर आ जाएँगे एंड वो आम धीरे धीरे सूखने लगता है, आम धीरे धीरे सूखना स्टार्ट होता है। इसलिए आप देखे होंगे अचार में जितने सारे नींबू हो, नींबू हो या आम हो, जो भी जिसका भी अचार बना रहे हैं वो जनरली ड्राइड में रहता है और सुखा, सुखाते भी उसको, क्योंकि जो पानी निकलता है ना वो पानी नहीं रहना चाहिए, है ना। तो सुखा देते हैं तो पानी जितना भी निकलता है वो बाकी एवोपरेट भी हो जाता है, समझ गए। तो एक बात है। दूसरा आपको एग्जाम्पल दे सकता हूँ, जैसे किशमिश वगैरह होता है ना, तो ड्राई फ्रूट्स, उसका आप अगर पानी में डालेंगे तो क्या होगा, धीरे धीरे वो पानी को you know absorb कर लेगा, है ना। Why? Because अंदर में पानी नहीं है, बाहर में पानी ज़्यादा है। तो यहाँ पे मूवमेंट किसका हो रहा है? सॉल्वेंट का हो रहा है। पानी is a solvent है ना, सॉलिड का नहीं होगा, क्योंकि आपका जो जिसके थ्रू से पास कर रहा है, जिसको हम लोग सेमी परमेबल बोल रहे हैं, semi permeable, permeable means what? Permission. Permeable word is derived from the word permission. Semi permeable मतलब क्या कर रहा है, सबको परमिशन नहीं देगा उस, उसके थ्रू से जाने के लिए। किसको परमिशन देगा? खाली सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को परमिशन देगा उसके थ्रू से जाने के लिए, इसलिए उसका नाम पड़ गया सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। तो ये सॉलिड मॉलिक्यूल्स को जाने क्यों नहीं देगा? इसलिए क्योंकि उसका जो पोर्स है वो सॉलिड मॉलिक्यूल्स से छोटा है। सॉलिड मॉलिक्यूल्स थोड़ा बड़े होते हैं ना generally, generally in terms of solids है ना, तो इसलिए वो क्या होना जाने नहीं देता है, खाली सॉल्वेंट को मूव करने देता है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, है ना। तो ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन जो है, जो आप बायोलॉजी में पढ़े होंगे, तो ये किसको पास करता है? सॉल्वेंट को। कहाँ से कहाँ पास करता है? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बायोलॉजी में एक डेफिनेशन पढ़ेंगे तो वहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, from an area of low solute concentration to an area of high solute concentration. हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कॉन्सेंट्रेशन किसका रेस्पेक्ट में है, सॉलिड के रेस्पेक्ट में। लो सॉलिड मतलब क्या है, यहाँ पे कौन ज़्यादा है, सॉल्वेंट ज़्यादा है। Low solute means high solvent and high solute means what, low solvent. तो आपको पता है मूवमेंट किसी का भी कहाँ से कहाँ तक होता है, हाई से लो होता है ना। Except for money in the society, हमेशा पुअर से रिच ही जाता है, रिच वाले रिच होते हैं, पुअर वाले पुअर बन जाते हैं। बट इस केस में हमेशा याद रखिए, जैसे हवा जब मूव होता है, कहाँ से कहाँ मूव होता है, हम्म, ज़्यादा, you know, जहाँ पे ज़्यादा हवा है तो जहाँ पे कम हवा है, या तो प्रेशर के टर्म्स में अगर डिफाइन करेंगे, जहाँ पे ज़्यादा प्रेशर क्रिएट होता है वहाँ पे हवा कम हो जाता है, है ना। तो low pressure region to high pressure region हवा के टर्म्स में अगर बताएँगे तो या तो आपका high potential to low potential है ना, करंट मूव होता है, है ना। वैसे आपके यहाँ पे high solvent to low solvent move करेगा सॉल्वेंट। हाई सॉल्वेंट मतलब लो सॉल्यूट है ना, तो लो सॉल्वेंट नो हाई सॉल्यूट, समझ गए। तो दो एग्जाम्पल आपको बताया ऐसे। तो जहाँ पे पानी ज़्यादा है, सॉल्वेंट ज़्यादा है, वहाँ से लेके कम तक मूव करेगा, that is called as osmo-, osmosis. Osmotic pressure क्या होता है? The pressure applied to stop osmosis. Pressure जो आप अप्लाई करोगे ना ऑस्मोसिस को स्टॉप करने के लिए, that is called as osmotic pressure, है ना। तो ये फॉर्मूला हम लोग देखेंगे। पाई मतलब आपका क्या है, ऑस्मोटिक प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर मैं आपको बताऊँगा, एक्चुअली बहुत इंटरेस्टिंग फॉर्मूला है जो डिराइव हुआ है, मैं आपको बताऊँगा कैसे हुआ है, लेकिन यहाँ पे समझने के लिए ट्राई करिए। जो देखिए यहाँ पे जो आप यूट्यूब दिख रहा होगा ना, this is not Y O U T U B, this is YouTube, ठीक है, U shape tube you can say. So in this U shape tube what happens, यहाँ पे देखिए डाइल्यूट सॉल्यूशन, यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन। तो मूवमेंट कहाँ से कहाँ तक होगा? आपको पता है डाइल्यूट सॉल्यूशन में ज़्यादा पानी है, ऑब्वियसली मूवमेंट किस तरफ होगा? कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन की तरफ होगा। कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन मतलब क्या है, उसमें ज़्यादा नंबर अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है, तो ज़्यादा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट की तरफ मूव होगा, डाइल्यूट से लेके कॉन्सेंट्रेटेड। तो यहाँ पे जब मूव हो रहा है तो इसलिए देखिए इसका शेप कैसे बन गया, इस तरफ कम हो गया, इस तरफ कम हो गया, इस तरफ ज़्यादा, क्योंकि मूवमेंट ऐसे हो रहा है ना, मूवमेंट ऐसे हो रहा है। तो यहाँ पे आप अगर कुछ प्रेशर अप्लाई करेंगे, किस तरफ, इस तरफ, इस तरफ प्रेशर अप्लाई करेंगे, जैसे कि, जैसे कि आपका सॉल्वेंट का मूवमेंट जो हो रहा था ना ऐसे, वो नहीं होगा। आप इतना अमाउंट ऑफ प्रेशर अप्लाई करेंगे towards the concentrated solution in such a way to stop the process of osmosis, to stop the movement of solvent from dilute solution to concentrated solution is referred as the osmotic pressure. समझ गए? तो ये कहाँ से हुआ है फॉर्मूला, देखिए आप जानते हो सब फेमस फॉर्मूला है, ideal gas equation P V is equal to N R T. इसको मैं क्या लिख सकता हूँ guys, P is equal to N by V C R T लिख सकता हूँ ना, sorry N by V R T लिख सकता हूँ ना। N by V means what, number of moles of solute by volume of solution, concentration ही है ना। Number of moles of solute by volume of solution is also concentration, so this can be written as C R T. N by V can be written as C, so P is equal to C R T. P को क्या बना दिया गया है, पाई बना दिया गया है, चेंज कर दिया। एंड I पता है आपको, this is a mysterious factor जो कि आगे जाके हम लोग देखने वाले हैं, इंटरेस्टिंग होने वाला है और भी। So pi is equal to I C R T is actual form. देखिए सारे COLLIGATIVE-PROPERTY में सामने क्या होता है, आई होता है। सारे COLLIGATIVE-PROPERTIES में सामने आई होता है। अगर नहीं होता है तो समझ जाए कि वहां पे आई का वैल्यू वन है, लेकिन होना चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं। तो यहाँ पे पी क्या है आपको, ऑस्मोटिक प्रेशर हो गया, आई वैंट हॉफ फैक्टर आप डिस्कस कर रहे थे, सी मोलारिटी मैं आपको बताया क्योंकि नंबर ऑफ सी, सी कहाँ से लिया गया है, एन बाई we से लिया गया है, number of moles of solid by volume of solution, R ideal gas constant, K T is temperature in kelvin. ठीक है, ये आपका ऑस्मोटिक प्रेशर का COLLIGATIVE-PROPERTY। हाँ, ये COLLIGATIVE-PROPERTY कैसे हुआ गाइस, इसमें आप जितना ज़्यादा अमाउंट ऑफ, अ, क्या डालेंगे, सॉल्यूट को डालेंगे, उतना ज़्यादा ऑस्मोटिक प्रेशर डालना पड़ेगा ना, क्योंकि यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन जितना ज़्यादा होगा, देखिए आपको फिर से समझा रहा हूँ, समझने के लिए ट्राई करिए। यहाँ पे जितना अमाउंट ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन में जितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है, जितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है, तो सॉल्यूट अगर जितना ज़्यादा होगा तो क्या होगा, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगा, बढ़ेगा ना। अगर कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगा इसका तो मूवमेंट होगा ना, किसका मूवमेंट होगा, आ, जितना ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा उतना ज़्यादा मूवमेंट होगा किसका, सॉल्वेंट का। कहाँ से, डाइल्यूट सॉल्यूशन से, डाइल्यूट सॉल्यूशन से कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन तक जितना ज़्यादा मूवमेंट होगा उसको आप उतना प्रेशर दे के रोक सकते हो ना।
है ना। ज़्यादा मूवमेंट होगा जब ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन है, है ना, तो ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन है तो ज़्यादा मूवमेंट होगा, इसलिए आपको ज़्यादा प्रेशर चाहिए। तो इसलिए आपको जो प्रेशर है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है, कॉन्सेंट्रेशन। जितना कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा रहे हो उतना प्रेशर देना पड़ेगा, इसलिए therefore it is directly proportional to amount of solute, directly proportional to number of moles of solute, इसलिए this is also a COLLIGATIVE-PROPERTY। समझ गए, बहुत इंटरेस्टिंग है ना। यस, आगे चलते हैं। ऑस्मोटिक प्रेशर मैंने आपको दिखा ये यू शेप वाला, ठीक है। नेक्स्ट ये ऑस्मोसिस कैसे होता है ना, आपका concentrated sugar solution, dilute sugar solution. आपको पता है ऑस्मोसिस कैसे होता है, आपको मूवमेंट इधर होगा, कहाँ से, डाइल्यूट से लेके कॉन्सेंट्रेटेड। इसलिए देखिए डाइल्यूट क्या हो गया, डाइल्यूट कम हो गया, कॉन्सेंट्रेटेड क्या हो गया, बढ़ गया। ऐसे कब तक होगा, पॉइंट है यहाँ पे, कब तक होगा, जब तक दोनों साइड में कॉन्सेंट्रेशन सेम नहीं हुआ तब तक चलते रहेगा। कब तक ऑस्मोसिस होगा, till the time when the concentration of both the solutions are not same, तब तक वो चलते रहेगा गाइस, ठीक है, वो बंद नहीं होगा, ठीक है ना। This is called as osmosis and osmotic pressure. Now the point is, ये जो सॉल्यूशन आपको दिख रहा है ना, देखिए इस केस में देखिए, अगर मान लीजिए, अ, concentrated sugar solution, concentrated sugar solution मतलब ज़्यादा है कॉन्सेंट्रेशन, है ना, तो ज़्यादा अगर है तो उसको इस प्रकार सॉल्यूशन हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। क्या बोलते हैं, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, है ना। हाइपर मतलब ज़्यादा, एंड ये डाइल्यूट शुगर सॉल्यूशन है, कंपेयर टू कॉन्सेंट्रेटेड देखा जाए तो कम है, तो इसलिए हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। क्या बोलेंगे, हाइपो, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। हाइपो क्यों, क्योंकि साइड वाले के साथ अगर कंपेयर करेंगे तो इसका कॉन्सेंट्रेशन कम है, इसलिए हाइपोटोनिक। कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर डिपेंड करता है ये नाम सॉल्यूशंस का। एंड ये, ये वाला दे-, दूसरे डायग्राम का केस में देखिए, ये वाला डायग्राम पे देखिए, दोनों में कॉन्सेंट्रेशन सेम हो जाएगा ना, तब तक आपका ऑस्मोसिस चलता रहेगा। मान लीजिए दोनों का सेम हो गया, इसका नाम क्या होगा, सेम है ना, इसलिए इसका नाम पड़ता है आइसोटोपिक सॉल्यूशन। क्या नाम है, आइसोटोपिक सॉल्यूशन। तीन प्रकार का नाम है, हाइपर, हाइपो एंड आइसो। समझ गए? Based on, based on whom, based on the concentration of solution, तीन नाम दिया गया। हाइपर मीन्स ज्यादा, हाइपो मीन्स कम कंपेयर टू साइड वाला, आइसो मीन्स सेम। ठीक है, आगे चलते हैं। रिवर्स ऑस्मोसिस, ये और भी इंटरेस्टिंग। चलो, reverse osmosis very very famous, you know, some of you also might be knowing about this. अलग अलग एक्सपेरिमेंट वगैरह किए होंगे आपका स्कूल लेवल में। शॉर्टकट में इसको आरओ बोलते हैं। आरओ बोलने पर आपको बहुत मन में आ जाना चाहिए कि this characteristics और this you know letters are used to describe about filters, to describe about filters. RO water बोलते हैं ना, आरओ फिल्टर्स बोलते हैं। तो ये एक्चुअली ये आरओ होता क्या है, रिवर्स ऑस्मोसिस होता है क्या है, ऑस्मोसिस का प्रोसेस आप समझ गए हैं। ऑस्मोसिस का प्रोसेस में क्या होता है, आपको मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट होता है from dilute solution to concentrated solution, ये होता है ना, डाइल्यूट से लेके कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं। तो यहाँ पे आप अगर कॉन्सेंट्रेटेड की तरफ अगर प्रेशर डालेंगे, किस तरफ, कॉन्सेंट्रेटेड तरफ, तो क्या होगा गाइस, आपको पता है ऑस्मोसिस रुक जाएगा, ऑस्मोटिक प्रेशर डालेंगे तो।
है ना? बट आप नहीं रुके वहाँ पर, आप और भी प्रेशर डालना शुरू किए, किस तरफ? कॉन्सेंट्रेटेड की तरफ। तो बेचारा कॉन्सेंट्रेटेड वाला किस तरफ जाएगा? देखिए आपको ये डायग्राम से समझने के लिए ट्राई करूँगा। ये डायग्राम से देखिए, आपका ये वाला डायग्राम है ना, तो यहाँ पे मूवमेंट किधर हो रहा था? इधर से इधर हो रहा था ना, मूवमेंट ऐसे हो रहा था, कहाँ से कहाँ? डाइल्यूट से कॉन्सेंट्रेटेड। आपने प्रेशर डाल के रोक दिया ऑस्मोसिस, है ना, किधर से? कॉन्सेंट्रेटेड पे प्रेशर डाला, इसको, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? ऑस्मोटिक प्रेशर। आप रुके नहीं, जोश में हो और ज़्यादा प्रेशर डाल दिया, और जब ज़्यादा प्रेशर डाले तो कॉन्सेंट्रेटेड जाएगा किधर? ऑपोजिट नहीं चले जाएगा वो बेचारा, ऑपोजिट चले जाएगा। ऑपोजिट क्यों जाएगा? क्योंकि आप जोश में हो और ज़्यादा प्रेशर डाल दिए हो। किससे ज़्यादा प्रेशर डाल दिए हो? ऑस्मोटिक प्रेशर से भी ज़्यादा प्रेशर डाल दिए तो जल्दी उल्टा चले जाएगा। कौन जाएगा? सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू से कौन पर के जा, पार करके जा सकता है? सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स पार करके जा सकता है, सॉलिड मॉलिक्यूल्स तो जाएँगे नहीं, है ना। तो सॉलिड मॉलिक्यूल्स जब उल्टा चले जाते हैं, आने के जगह में देना पड़ जाता है, तो उस केस में हम बोलते हैं ऑस्मो, रिवर्स ऑस्मोसिस। तो यहाँ पे देखिए हो क्या रहा है, इसको सॉल्ट वाटर यहाँ पे रखे हैं और पिस्टन इधर से दबा रहे हैं, मतलब ये क्या है? कॉन्सेंट्रेट है ना सॉल्ट वाटर, मतलब फ्रेश वाटर है, डाइल्यूटेड है ये पानी जनरल इधर से आना चाहिए था, आपने यहाँ पे प्रेशर डाल के, किस प्रेशर, ऑस्मोसिस प्रेशर डाल के पानी को उल्टा भगा दे रहे हैं। ये आपका सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, इधर आना चाहिए, ऐसा नहीं होगा बल्कि उल्टा जाएगा। उल्टा जाएगा क्या होगा, यहाँ पे वाटर आउटलेट है, यहाँ पे वाटर कैलकुलेट यूज I mean लिया, लिया जा रहा है बाहर, एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है। तो ऐसा केस पहले नहीं था, लेकिन आजकल ना सैलाइन वाटर प्लांट्स जो हैं generally which are setup at you know sea ports ना, सी के पास पास, जैसे recently I think Germany, Germany और Russia had in contract with uh, Odisha government to you know uh, establish a saline water plant, है ना। इन लोग का एम होता है कि to you know they can extract fresh water from salt water, from sea water, है ना, क्योंकि पानी का ग्राउंड वाटर का लेवल धीरे धीरे घटते जा रहा है। So nowadays, nowadays it is extremely important, right? If you go to metropolitan cities, you know, you have to suffer so much mm, lack of water, Delhi, Mumbai and all. You are in Rourkela or in Sambalpur or somewhere in Odisha, it's very easy. Uh, there are so many rivers and all in India particularly. कुछ कुछ जगह में, जगह में easy है, लेकिन you go to metropolitan cities, है ना, very very difficult, right? In uh, foreign countries also the same situation. So in order to you know <clears throat> come up with uh, the water, in, in order to demand of water, to, uh, they have established this uh, you know, saline water plants where RO is used to, uh, purify salt water into fresh water. Okay, so this is the application of reverse osmosis. ठीक है, next types of solution on the basis of osmotic pressure. मैं आपको बताया आइसोटोनिक, आइसोटोनिक मतलब सेम होना चाहिए, हाइपोटोनिक मतलब क्या है, solution having osmotic pressure higher than that of another solution, hyper ज़्यादा, हाइपो मतलब कम, खत्म।
ठीक है, नेक्स्ट वैंट हॉफ फैक्टर, यस अभी आ गए वैंट हॉफ फैक्टर में। गाइस मैं आपको बता रहा हूँ इन दिस वीडियो, ये जो हम देख रहे हैं अभी, ये इंपॉर्टेंट इतना है कि यहाँ से अगर क्वेश्चन आएगा सॉल्यूशन चैप्टर से तो 99% चांसेस है कि he will use this factor van't Hoff factor, he is going to use this factor van't Hoff factor, तो 99% चांसेस मैं आपको आज बोल रहा हूँ, याद रखिए, it's very very important. So please try to understand this very nicely, okay. And it's very easy thing, ऐसा कुछ डिफिकल्ट है ही नहीं, है ना। सो लोग उसको डिफिकल्ट बना देते हैं, इंपॉर्टेंट ज़्यादा भाव दे देते हैं ना, अरे इंपॉर्टेंट है इसलिए, आई मीन कुछ तो होगा इसमें, कुछ नहीं है इसमें, बहुत ईजी है। आप समझने के लिए ट्राई, ट्राई कीजिए, बहुत आसान हो जाएगा। Okay, yes, so van't Hoff factor. So अभी तक हम बोल रहे थे आई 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 आई, है ना। So what is this I? देखिए I means this a factor, van't Hoff factor which is denoted by this alphabet I, है ना। The van't Hoff factor is denoted by the alphabet I. So ये वैंट हॉफ फैक्टर है क्या एक्चुअली, फैक्टर को यूज क्यों करते हैं? देखिए क्या होता है ना, कभी-कभी आपने जब एक COLLIGATIVE-PROPERTY को कैलकुलेट करके रखा है तो आप जो सोच रहे हो वो COLLIGATIVE-PROPERTY आपको नहीं दिखाएगा। नहीं दिखाएगा मीन्स आप सोच रहे हो चलो सर फ्रीजिंग पॉइंट मान लीजिए हम, अ, पानी का, अ, पानी का अगर मान लीजिए हम 0 डिग्री सेल्सियस है तो नमक का हम मानेंगे, मैं 10 ग्राम नमक डाला हूँ एंड उसके हिसाब से मानूँगा कि मेरा माइनस टू या माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। आप सोचिए माइनस टू डिग्री सेल्सियस, लेकिन वो बन गया होगा माइनस फोर डिग्री सेल्सियस। अरे भाई ऐसे कैसे हो सकता है, हम तो कैलकुलेट कर रहे हैं ना, 10 ग्राम के हिसाब से हम कैलकुलेट करेंगे तो माइनस टू ही आ रहा है, तो आप कैसे बोल रहे हैं सर माइनस फोर कैसे तक, तक कैसे पहुँच गया, फ्रीजिंग पॉइंट इतना कम कैसे हो गया? हाँ मानते हैं कि नमक डालने पर फ्रीजिंग पॉइंट कम होगा 0 से माइनस टू, लेकिन माइनस फोर क्यों हो गया? हाँ तो ये बात है कि यहाँ पर हम जो सोचते हैं वो नहीं होता है कभी-कभी। ऐसे क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर में घोटाला हो जाता है। घोटाला in the sense you know what happens, हम जो सोचते हैं हमसे नहीं होगा और उससे नहीं होता है, और क्या हो जाता है थोड़ा सा अलग हो जाता है, धोखा हो जाता है। यहाँ पे धोखा क्यों होता है? क्योंकि आपने जो सॉलिड मॉलिक्यूल्स को लिया था वो पानी में जाके वो क्या कर लेंगे, ब्रेक कर लेंगे या तो एसोसिएट कर लेंगे, इधर डिसोसिएट कर लेते हैं, ब्रेक कर लेते हैं या मिल जाते हैं, एसोसिएट कर लेते हैं। तो ब्रेक करने पर क्या होगा, आपका नंबर ऑफ जो आप, अ, सब्स्टिट्यूएंट्स कॉन्स्टिट्यूएंट्स लिए हैं वो क्या हो गया, डबल हो गया ना। वो डबल, I mean break करके डबल हो सकता है, ट्रिपल हो सकता है, जो भी हो सकता है। अगर वो डबल हो गया तो आपका जो COLLIGATIVE-PROPERTIES हैं वो भी क्या होंगे, डबल नहीं हो जाएँगे, होंगे ना गाइस, क्योंकि COLLIGATIVE-PROPERTIES का डेफिनेशन ही यही है कि the properties which depend on amount of mass. आप अगर कुछ चीज डाले हैं उसके अंदर अगर डबल हो गया तो ऑब्वियसली COLLIGATIVE-PROPERTIES भी डबल हो जाएँगे। देखिए मैं मास का बात नहीं कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिए, मैं मास का बात नहीं कर रहा हूँ। आप अगर 10 ग्राम नमक को डाले हो, नमक तो डाले हो, लेकिन वो जो नमक आपने डाला था ना वो पानी में जाके क्या बन जाएगा, NaCl molecule क्या बन जाएगा, Na plus भी बन जाएगा, Cl minus भी बन जाएगा। आपके पास मान लीजिए 10 मॉलिक्यूल आपने डाला था, लेकिन पानी में जाके वो क्या बन जाएगा, 20 मॉलिक्यूल हो जाएगा, सॉरी 20 आयन बन जाएगा।
वो मॉलिक्यूल हो कि आयन हो, that is you know मुझे फर्क नहीं पड़ेगा, because COLLIGATIVE-PROPERTY वो सब नहीं देखता है। COLLIGATIVE-PROPERTY आपका क्या देखता है, खाली नंबर देखता है, अमाउंट को देखता है, समझ में आ रहा है ना। तो ये जो है यहाँ पे हो क्या रहा है कि आपका जो सोच रहे हो वो आपका नहीं आ रहा है। There is a slight, uh, deflection between your, uh, expected value and original value, है ना। तो जिसके वजह से आपका ये फैक्टर को यूज किया गया है, called as Van't Hoff factor, to eradicate this problem, ये फैक्टर को यूज किया गया, ठीक है। इसका कुछ फॉर्मूलाज वगैरह हैं, तो फॉर्मूला से हम लोग स्टार्ट करेंगे, तो ये टॉपिक खत्म होते ही आप सब क्लियर हो जाएँगे इसमें। एंड ऑल्सो हम देखिए सब फॉर्मूलाज वगैरह, you know ये फॉर्मूलाज में आपको एक्सपर्टाइज पाना है, you need to, uh, solve different types of questions on this formula. Okay, so let us begin this topic. So I is equal to normal molar mass by observed molar mass. तो कभी-कभी इसको हम लोग क्या बोलते हैं पता है, कभी-कभी इन लोगों का नाम हो जाता है एबनॉर्मल COLLIGATIVE-PROPERTIES। क्या बोलते हैं, एबनॉर्मल COLLIGATIVE-PROPERTIES, एबनॉर्मल सीपी, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया होगा, सर अभी तक ना आपने आई वैल्यू यूज कर रहा था सारे ये में, तो आई वैल्यू क्यों यूज कर रहा था, है ना, आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया आ रहा होगा। देखिए तो आई का जगह में नॉर्मल मोलर मास में ऑब्जर्व मोलर मास डाला, हाँ, इसका मतलब क्या है, और थोड़ा आगे जाके डिस्क-, डिस्कस करेंगे तो इजी हो जाएगा। Observed COLLIGATIVE-PROPERTY by normal COLLIGATIVE-PROPERTY, है ना। तो ये जो फॉर्मूलास है, फॉर्मूलास कहाँ से आया, थोड़ा सोचने का है, है ना, ऐसे नहीं हो जाता है वो, थोड़ा सा सोचना है तब जाके होगा। तीसरा फॉर्मूला आपको बहुत ही आसान है इसका, आई का, जो कि मैक्सिमम लोग इससे याद रखते हैं क्योंकि इससे काम होने वाला है। सो I is equal to क्या है, actual number of particles और species by expected number of particles और species. Actual number of particles और species by expected number of particles और स्पीसीज। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बताया था, क्या एग्जांपल बताया था मैं, एक मान लीजिए मॉलिक्यूल ऑफ एनएसीएल को डाला, वो भरे के क्या हो जाएगा guys, N A plus plus C L minus हो जाएगा ना। तो यहाँ पे एक्चुअल नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हैं यहाँ पे, वन प्लस वन, एक्चुअल है ना, पानी में डालने के बाद दोनों हो जाएँगे ना, एक्वस एक्वस हो जाएगा ना। बट ओरिजिनली कितना था, एक्सपेक्टेड कितना था, वन, आपने एक ही को डाला था तो हुआ कितना, टू, टू, और पहले कितना एक्सपेक्टेड आप कितना डाला था, एक। सो आई का वैल्यू कितना हो गया गाइस, टू हो गया। आई का वैल्यू कितना हो गया, टू, समझ गए ना, बहुत ही आसान है। आई का वैल्यू टू हो गया। तो वैसे यहाँ पे क्या हुआ, डिसोसिएशन है ना, ब्रेक हो रहा है, ब्रेक होने पर क्या होगा, आई का वैल्यू ज्यादा ही हो जाएगा, है ना। एंड यहाँ पे देखिए, I for solute showing dissociation the Van't Hoff factor I is greater than one, है ना। और एक example, for example F E three plus three C L minus, F E three plus, फिर I is equal to, actually इसको ना कैसे लिखना चाहिए था, इसको यहाँ पर ना, मतलब वो जो लिखा है वो भी ठीक लिखा है, लेकिन मैं आपको और अच्छे से समझाना, समझाना ट्राई चाहता हूँ, ट्राई करना चाहता हूँ। F E C L three, F E C L three जो है पहले ऐसे बनता है, ऐसे रहता है, उसको जब पानी में डालोगे ना तो ऐसे बनेगा, फिर वापस में डिसोसिएट होंगे तो ऐसे बनेगा। तो F E C L three जो आप एक एज्यूम कर रहे हो वो ब्रेक होके कितना बन गया, एक प्लस तीन, टोटल चार। तो आई का वैल्यू कितना है, आई को हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे, ब्रेक होने के बाद कितना है डिवाइडेड बाय ब्रेक होने के पहले कितना है, ब्रेक होने के बाद कितना है डिवाइडेड बाय ब्रेक होने के पहले कितना है, फाइनल बाय इनिशियल। हमेशा याद रखिए, actual number of particles और species by expected number of particles और स्पीसीज। आप ऐसे बोल सकते हैं number of particles after dissociation और एसोसिएशन बाय, जो कि हमारे एनसीईआरटी का फॉर्मूला है, number of particles after dissociation और association by number of particles before dissociation और एसोसिएशन। देखिए डिसोसिएशन होने पर भी चेंज हो जाएगा नंबर, एसोसिएशन होने पर भी नंबर चेंज हो जाएगा, होगा कि नहीं? एसोसिएशन आप सोच रहे हो मान लो दो है, लेकिन वो लोग दोनों दोनों मिलके एक बन गए होंगे, तो आप सोच रहे हो दो है अंदर, लेकिन वो बन गया होगा एक, आप फंस जाएँगे भाई, है ना। सो एसोसिएशन में ऐसे होता है, डिसोसिएशन में क्या होता है, ब्रेक होता है। सो, इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं, आई का value number of molecules after dissociation और एसोसिएशन बाय बिफोर डिसोसिएशन और एसोसिएशन। समझ गए, ये फॉर्मूला है जो कि आप मेंशन नहीं है बल्कि एनसीईआरटी में मेंशन है। तो वैसे I is equal to two for whom, M X, M N O three, M S O four, two होगा कि नहीं? आप अगर एम एस ओ फोर को एज्यूम कर रहे हो, लेकिन वो पानी में जाके कैसे टूटेगा, M two plus S S O four two minus, तो यहाँ पे एक, यहाँ पे एक टू है ना, तो ब्रेक होने के बाद टू बाय इनिशियल कितना, one, M X, M S O four. तो वैसे I equal to three इसके लिए I equal to four, ये आई, आई का वैल्यू कहाँ से पता चलेगा, ब्रेक करने के बाद आपको पता चलेगा। जितने नंबर ऑफ आयंस बनेंगे उतना आपका आई वैल्यू बनेगा। हाँ, यहाँ पे बात क्या है कि यहाँ पे कंडीशन है कि आप वो हंड्रेड परसेंट ब्रेक कर रहे हो, कितना ब्रेक कर रहे हो, हंड्रेड परसेंट ब्रेक कर रहे हो। कभी कभी हंड्रेड परसेंट ब्रेक नहीं होता, हम आगे चल के देखेंगे। कभी कभी क्या होता है, हंड्रेड परसेंट ब्रेक नहीं होता है। आपको पता है क्या सारे चीज़ हंड्रेड परसेंट ब्रेक होगा करके, पता नहीं ना। तो जब नहीं होता है तो हमें दूसरा फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। बट अभी तक याद रखिए कि अगर हंड्रेड परसेंट ब्रेक हो जाएगा तो आपका आई का वैल्यू ये सब आएगा, ये मॉलिक्यूल्स के हिसाब से। ब्रेक करना जानते हो ना, ये फॉर्मूला आप टेंथ क्लास में भी पढ़ा था, है ना। टेंथ क्लास में जो फॉर्मूला बनाते हैं, जैसे एल सी एल थ्री हो गया, एल सी एल थ्री का आई वैल्यू कितना होगा, एल सी एल थ्री का आई वैल्यू कितना होगा guys, A L C L three, A L C L three एक ओरिजिनल मॉलिक्यूल जो आप सोच रहे हो ओरिजिनल है, एक ही है, लेकिन ब्रेक होने के बाद क्या होगा, A L three plus plus three C L minus, इसको ब्रेक करना आना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे एक आयन है, यहाँ पे तीन आयन है, टोटल कितने हो गए ब्रेक होने के बाद चार। तो आई is equal to क्या होगा, ब्रेक होने के बाद चार बाय इनिशियल, इनिशियल कितना था वन, इसलिए आई का वैल्यू इतना फोर है। समझ गए यहाँ तक। Next, for solute showing association the van't Hoff factor I is less than one, है ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, आई का वैल्यू लेस देन वन हो गया, कहाँ पे, एसोसिएशन पर, डिसोसिएशन में तो बढ़ रहा है, अच्छा है, एसोसिएशन में कम हो जा रहा है। For example dimerization of acids like benzoic acid in benzene, example दिया है डायमराइजेशन, एग्जाम्पल आपको यहीं दिखा लेता हूँ, ठीक है। बेंजोइक एसिड का फॉर्मूला क्या है, बेंजोइक एसिड मतलब बेंजीन के ऊपर acid, carboxylic acid, C six H five C O H, ठीक है। मान लीजिए आपने दो मॉलिक्यूल लिया था, आपने दो मॉलिक्यूल लिया था, किसका, C six H five C O H का, इसको उल्टा लिखा हूँ, ठीक है, समझने के लिए ट्राई करिए, C C six H five C O H, इसको भी ऐसे अगर लिख सकता था, इसको भी ऐसे लिख देते हैं, C six H five C O H double bond O. आपने कितना लिया था? दो मॉलिक्यूल्स लिया था। लेकिन ये लोग क्या करेंगे, वापस में मिल जाएंगे। देखिए ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन के बीच में क्या बन जाएगा, एक हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाएगा। एंड ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच में क्या बन जाएगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाएगा, एक प्रकार का स्पेशल टाइप ऑफ बॉन्ड, जिसके वजह से ये क्या हो जाएगा, दिस विल बी फॉर्मिंग, आपने टू लिया था, टू मोल्स, वो क्या बन जाएगा, एक बन जाएगा, C six H five C O O H twice. इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डायमराइजेशन। डायमर बन गया ना, ये क्या था, एक मोनोमर था, सिंगल यूनिट, ये क्या था, और एक सिंगल यूनिट, दोनों मिलके एक बन गए हैं। दिस इज हम लोग कॉल्ड एज डायमर। एंड ये प्रोसेस को क्या बोलते हैं, डायमराइजेशन। यहाँ पे आई का वैल्यू कितना होगा, number of molecules after dissociation और एसोसिएशन, आफ्टर ब्रेक होने के बाद या एसोसिएशन होने के बाद कितना है, एक ही है ना, एक है, डिवाइडेड बाय, ये दोनों जुड़े हुए हैं वापस में लेकिन एक ही है ना, बाय पहले कितने थे, दो थे, वन बाय टू। तो आई का वैल्यू लेस देन हुआ कि नहीं, लेस देन वन। तो एसोसिएशन के लिए आई का वैल्यू हमेशा लेस देन वन ही होगा, ठीक है। For solutes showing neither dissociation nor association, the Van't Hoff factor I is 1. For example, urea, glucose, sucrose, ये लोग कभी ब्रेक नहीं होंगे। आयोनिक आयंस नहीं है ना उसमें, तो आयंस नहीं है, यूरिया में आयंस नहीं है, यूरिया का formula N H two C O N H two, glucose का formula C six H twelve O six, sucrose का formula C two H twenty two O eleven, ये सब कभी ब्रेक नहीं होंगे पूरा ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स है, जिसके वजह से ब्रेक नहीं हो रहे हैं, इसकी वजह से उसका आई का वैल्यू वन है। तो या ब्रेक हो जाता है तो आई का वैल्यू बढ़ जाता है नंबर के हिसाब से जो मैं आपको दिखाया, या तो, या तो क्या होगा, एसोसिएशन होगा, है ना। एसोसिएशन में क्या होता है, आपका नंबर वैल्यू, हाँ, वैल्यू क्या हो जाता है, कम हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अल्फा वैल्यू निकाला है, है ना। अल्फा मतलब क्या है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। तो ये भी है ना, अल्फा वैल्यू क्या है, अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे, क्या डिस्कस कर रहे थे भाई, कभी-कभी ये पूरा से पूरा डिसोसिएट नहीं होता है। तो कितना डिसोसिएट होता है, फिफ्टी परसेंट डिसोसिएट होता है, एटी परसेंट डिसोसिएट होता है। ये जो हमने नंबर्स लिखा आई का वैल्यू, ये हम एज्यूम कर रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट डिसोसिएट हो रहा है। अगर हंड्रेड परसेंट डिसोसिएट होगा तो पूरा के पूरा आयंस बन जाएंगे, जैसे इस केस में देखो पूरा के पूरा ब्रेक हो गया तब ये आयंस बन गए, तो आई का वैल्यू फोर हो गया। जब ये पूरा से पूरा डिसोसिएट नहीं होते तो ये दोनों फॉर्मुलाज को यूज करना पड़ता है। ये फॉर्मुला जो है आपको याद रखना है। ये फॉर्मूला कैसे आया मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाने वाला हूँ, नेक्स्ट पेज में दिखाने वाला हूँ, ठीक है। ये फॉर्मूला जो है अल्फा इज इक्वल डिसोसिएशन के लिए क्या है, I minus one by N minus one. N क्या है, number of species formed after dissociation, break होने के बाद जितना भी स्पीसीज बना है उसका नंबर है एन, नंबर वैल्यू है एन। एंड यहाँ पे वैसे ही number of species formed after association को हम लोग क्या बोलेंगे, दोनों में अंतर देख लीजिए। यहाँ पे क्या है, alpha is equal to I minus one by N minus one ना, और नीचे देखिए I minus one by N की जगह में क्या लिख रहा हूँ, one by N minus one, that is only difference. N की जगह में क्या हो गया, वन बाई एन। कितना आसान है ना, कितना आसान है देखो, एन की जगह में क्या हो गया, वन बाई एन। ये दोनों फॉर्मूला अगर याद रख लें तो काम हो जाएगा हमारा। आगे चल के अभी देखने वाले हैं, देखो ये दोनों फॉर्मूला आए कहाँ से। ओके सी, Relation between degree of dissociation, sorry ionization, ionization में दोनों आएंगे, क्या क्या आएंगे वो आप इसको डिसोसिएशन बोल सकते हो या तो एसोसिएशन बोल सकते हो। एसोसिएशन मतलब मिलना, डिसोसिएशन मतलब ब्रेक होना, एंड वैंट हॉफ फैक्टर, है ना। तो पहला केस फॉर डिसोसिएशन, आप अगर ए लिए थे, आप वो ब्रेक हो गए, एन पार्टिकल्स बन गया, वही ना, डिसोसिएट होना मतलब ब्रेक हो गए, एन पार्टिकल्स बनना, पता नहीं एन मतलब कुछ भी हो सकता है। तो मान लीजिए उसमें से मैं वन माइनस अल्फा लिख रहा हूँ, alpha is what degree of dissociation, fifty percent हो सकता है, सिक्सटी परसेंट हो सकता है। अगर ये अल्फा का वैल्यू देखिए, एग्जाम्पल समझने के लिए ट्राई कीजिए, एग्जाम्पल अल्फा का वैल्यू सिक्सटी परसेंट है तो वैल्यू कितना होगा उसका, परसेंटेज के हिसाब से देखेंगे तो सिक्सटी बाई हंड्रेड मतलब कितना है पॉइंट सिक्स, तो कितना है सिक्सटी बाई हंड्रेड कितना है पॉइंट सिक्स, तो अल्फा का वैल्यू हंड्रेड भी हो सकता है, हंड्रेड परसेंट मतलब क्या जीरो हो जाएगा, है ना। ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, अगर वन मोल के लिए अल्फा पार्ट टूट रहा है तो एन मोल्स के लिए कितना बनेगा, एन अल्फा बनेगा ना। एक मोल के लिए जितना टूटेगा इसका उतना मोल के लिए उतना बनेगा, एन मोल्स के लिए कितना बनेगा, एन अल्फा बनेगा, है ना। नाउ हमारा total number of moles at equilibrium कितना होगा, देखिए इनिशियल स्टेज था ये, ये इक्विलिब्रियम पहुंच गया। इक्विलिब्रियम कब होता है, जब रिवर्सिबल होता है ना प्रोसेस, इक्विलिब्रियम है ना, तो इक्विलिब्रियम इसी को बोलते हैं, वन माइनस अल्फा और ये क्या होगा आपका एन माइनस एन अल्फा। तो total number of moles at equilibrium, आपको इक्विलिब्रियम क्या था समझा था ना, rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction, मतलब रिएक्शन यहाँ पे जितना आगे जा रहा है आर एफ उतना स्पीड में रिएक्शन पीछे भी आ रहा है आर बी, है ना। तो total number of moles at equilibrium क्या होगा गाइस, इक्विलिब्रियम पे क्या होगा गाइस, देखिए वन माइनस अल्फा जो इसका ब-, बचा है, एक मोल में इतना बचा है ना, और ये एन अल्फा जो बना है, one minus alpha plus N alpha break होने के बाद बाय आई का फॉर्मूला हमेशा यही होता है ना, ब्रेक होने के बाद कितना है बाय ब्रेक होने के पहले कितना था, ब्रेक होने के पहले कितना था गाइस, वन था, इसलिए one minus alpha plus N alpha by one, इसको सॉल्व करोगे तो आपको ये आ जाएगा alpha is equal to I minus one by N minus one, है ना। कुछ नहीं, हमने खाली यहाँ पे लिखा कि एक मोल जो है एन पार्टिकल्स बन रहा है, एक मोल के लिए अगर अल्फा ब-, आ, ब्रेक हो रहा है, वैसे एन मोल के लिए कितना बनेगा, एन अल्फा। देखिए जित एक मोल के लिए हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, एक मोल के लिए अगर अल्फा ब्रेक हो रहा है तो एन मोल्स के लिए कितना बनेगा, एन अल्फा बनेगा। तो number of moles at equilibrium मतलब ब्रेक होने के बाद कितना बचा है, one minus plus alpha plus N alpha. I को हम लोग कैसे लिखते हैं, ब्रेक होने के बाद या एसोसिएट होने के बाद जितना है बाय ब्रेक होने के पहले या एसोसिएट होने के पहले कितना है। ब्रेक होने के पा-, बाद में कितना है, one minus alpha plus N alpha divide by initially कितना था गाइस, वन, इसलिए इसको डिराइव करेंगे तो अल्फा का वैल्यू इतना आ जाएगा। एंड दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, आपको बताया था दोनों में सेम है, I minus one I minus one. देखिए न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर में क्या है, एन माइनस वन जो था वो क्या बन जाएगा, one by N minus one बन गया। ये क्या कौन सा केस में है, एसोसिएशन के केस में। एसोसिएशन क्या होता है, मिल जाना। देखिए आपने कितना लिया था, एन ए लिया था, कितना लिया था? एन ए लिया था। और यहाँ पे क्या बन गया? ए एन बन गया। सारे के सारे एन पार्टिकल्स यहाँ पे क्या बन गए? बन गए, मिल गए यहाँ पे। यहाँ पे क्या हो गया? मिल गए। तो यहाँ पे देखिए, अगर अल्फ़ा पार्टिकल्स के लिए यहाँ पे एक मोल के लिए अगर अल्फ़ा एसोसिएट हो गया, अल्फ़ा के यहाँ पे क्या बोलूँगा? डिग्री ऑफ़ डिग्री ऑफ़ क्या बोलूँगा? एसोसिएशन बोलूँगा, क्योंकि यहाँ पे एसोसिएट हो रहा है। और पिछले केस में अल्फ़ा क्या था? डिग्री ऑफ़ डिसोसिएशन था। तो यहाँ पे देखिए, ये अल्फ़ा बाय एन लिखा गया। ये आपको समझ में आया? अल्फ़ा बाय एन मतलब क्या है? अल्फ़ा, देखिए वन मोल के लिए अल्फ़ा I mean break हो रहा है। तो यहाँ पे जो अल्फ़ा बनेगा, अल्फ़ा जो निकलेगा यहाँ पे, एक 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 यूनिट का कितना होगा? अल्फ़ा बाय एन होगा ना। देखिए कैसा कर रहा है ना आपको कंफ्यूज मत होएगा ये कि आपका कैसा कर रहा है। मान लीजिए आपके पास वो सौ पार्टिकल्स थे, एन के जगह में सौ है। सौ पार्टिकल्स में मान लीजिए अल्फ़ा का वैल्यू आपका मान लीजिए अल्फ़ा का वैल्यू मान लीजिए फिफ्टी परसेंट, ठीक है, अल्फ़ा का वैल्यू मान लीजिए फिफ्टी परसेंट। मैं आपको मैथमेटिकली प्रूव करने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। एन इज इक्वल टू मान लीजिए, एन इज इक्वल टू भी फिफ्टी मान लीजिए, अच्छा होगा, है ना। फिफ्टी पार्टिकल्स थे एंड अल्फ़ा भी मान लीजिए फिफ्टी है, फिफ्टी मतलब क्या है, फिफ्टी परसेंट एसोसिएशन, पचास परसेंट एसोसिएट हो गया, है ना। तो पचास परसेंट जब एसोसिएट हो गया तो यहाँ पे कितना बनेगा, कितना रहेगा बोले तो अल्फ़ा बाय एन मतलब कितना रहेगा, अल्फ़ा कितना है यहाँ पे फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट एसोसिएशन मतलब आधा मिला हुआ है ना। So fifty percent by N का वैल्यू कितना है फिफ्टी, समझ में आ रहा है ना आपको क्या बोल रहा हूँ। तो फिफ्टी परसेंट मतलब आप क्या करोगे, फिफ्टी वैल्यू के हिसाब से देखें तो कितना होगा, फिफ्टी बाई हंड्रेड, जो कि कितना है point five, point five N का वैल्यू कितना है यहाँ पे, एन का वैल्यू आपका फिफ्टी है, है ना। जो कि यहाँ पे कितना होगा ये, जो कि आपका ये हो गया ten times one by one by hundred times, है ना। तो यहाँ पे आपने वन बाई हंड्रेड टाइम्स क्यों हो गया, क्योंकि आपने फिफ्टी परसेंट लिया था ना, समझ में आ रहा है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है वो, ये अल्फा जो आपने एसोसिएट करके रखा है वो अल्फा के अंदर एन पार्टिकल्स रखा है, अल्फा के अंदर एन पार्टिकल्स रखा है, तो एक एक पार्टिकल का कितना होगा, अल्फा बाय एन होगा ना। सिंपल वे में आपको समझा रहा हूँ, सिंपल वे में अगर अल्फा जो है डिग्री ऑफ एसोसिएशन है, डिग्री ऑफ एसोसिएशन अल्फा किसके लिए है, एन पार्टिकल्स के लिए, किसके लिए, एन पार्टिकल्स के लिए। तो एक एक पार्टिकल के लिए कितना होगा, क्या आप एन पार्टिकल से एन मोल समझ सकते हो उसको, है ना। एन मोल्स के लिए अल्फा है तो एक मोल के लिए कितना होगा, अल्फा बाय एन, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? देखिए बहुत सा सिंपल है, ज़्यादा कुछ कंफ्यूज मत होएगा। मैथमेटिकली आपको बताया, अगर समझ में आ गया तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आपको सिंपल लॉजिक से समझा रहा हूँ तो भी आपको समझ में आ जाना चाहिए। देखिए सिंपल सा लॉजिक फिर से बता रहा हूँ, ठीक है, अगेन देखिए इस केस में हो क्या रहा है, आप अल्फा को जो लिए हो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज करके रख दिया है ना डेरिवेशन में, बट don't worry हो जाएगा। यहाँ पे जो आप अल्फा वैल्यू लिए हो, ये अल्फा वैल्यू क्या है? Alpha is a degree of association for n moles ना, एन मोल्स के लिए डिग्री ऑफ एसोसिएशन है। वैसे वन मोल के लिए कितना होगा डिग्री ऑफ एसोसिएशन? यहाँ पे सामने वन है ना, टोटल आप जो लिए थे अल्फा बाय एक एक total number of moles, total number of moles कितना है एन, है ना। तो मैं आप ऐसे लिख सकता हूँ, एन मोल्स के लिए डिग्री ऑफ एसोसिएशन कितना है अल्फा, वन मोल के लिए डिग्री ऑफ एसोसिएशन कितना होगा अल्फा बाय एन होगा ना, सामने वन मोल है ना तो अल्फा बाय एन होगा ना। तो सिंपलेस्ट वे में आपको समझा सकता हूँ। तो एन मोल्स के लिए अगर डिग्री ऑफ एसोसिएशन अल्फा है तो वन मोल के लिए कितना होगा alpha by n. This is a way to understand. तो इसको आप यहाँ पे डालोगे, क्या डालोगे, number of moles at equilibrium कितना है one minus alpha plus alpha by n, one minus alpha plus alpha by n, क्योंकि वन माइनस अल्फा ये प्लस अल्फा बाय एन जो ब्रेक होने के बाद बचा है, इसमें हमने जो लिया था one minus alpha plus n alpha है ना, बाय इनिशियली आपने कितना लिया था वन, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप समझ सकते हो। तो यहाँ पे आपका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, alpha is equal to I minus one by I minus one by one by n minus one, ठीक है। तो आप अगर ये समझ गए तो बहुत अच्छा है, कुछ है ही नहीं इसमें ज़्यादा है, ठीक है। तो आप समझ गए तो अच्छा है, नहीं तो आप न्यूमेरिकल्स में समझ सकते हो। अगर आपको ये सर ये डेरिवेशन हमें समझ नहीं आ रहा है, आप बोलेंगे तो ठीक है भाई आपको समझ नहीं आया तो what you can do is you can at least remember the formulas directly, ठीक है। तो not a big deal, either you can understand from the theory मैं आपको जो बताया एग्जाम्पल से, यहाँ तो you can understand from this logic जो आपको बताया है ना। देखिए यहाँ पे मैं एन मोल समझ के रखा हूँ ना, तो यहाँ पे देखिए वो वन मोल दिया है, ठीक है, वन मोल दिया है इसलिए आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए आप लोग यहाँ पे क्या हो जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। तो वन मोल के हिसाब से वो डिफाइन कर रहे हैं, समझ रहे हैं ना, इसलिए मैं आपको मैं एन मोल्स के हिसाब से समझाने के लिए ट्राई किया। तो एन मोल्स के लिए अगर अल्फा है तो वन मोल के लिए क्या होगा, अल्फा बाय एन। ये सबसे बेटर वे अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। ये नहीं हुआ तो भाई आप फॉर्मूला को याद रख लो, ठीक है। One minus I minus one by n minus one या I minus one by one by n minus one, ठीक है। तो this is about Van't Hoff factor for dissociation and association. And यहाँ पे जो और दो फॉर्मूलाज थे है ना, यहाँ पे आपको और दो फॉर्मूलाज थे है ना, आगे चल के ऊपर ये दो formulas. So normal molar mass by observed molar mass, observed colligative property by normal colligative property. So ये जो फॉर्मूलाज हैं आप डिराइव करने के लिए ट्राई कीजिए, अगर नहीं हुआ then I will tell this to you. ठीक है, आपको ये समझ में आना चाहिए कि COLLIGATIVE-PROPERTIES का, देखिए ये दोनों ऑपोजिट नहीं हो गए, ध्यान से देखेंगे तो हो जाएगा। Normal by observed, observed by normal, उल्टा हो गया ना COLLIGATIVE-PROPERTIES। ठीक है, मैं आप थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ, समझने के लिए ट्राई कीजिए, बता ही देता हूँ। ठीक है, नहीं तो आप लोग फिर टाइम दे पाएँगे नहीं दे पाएँगे, आपको न्यूमेरिकल्स करना है। ठीक है, क्योंकि numericals is very very important है ना, न्यूमेरिकल्स इसका करेंगे तब जाके आपका कुछ हो पाएगा। ठीक है, so don't settle with theory, you need to do the numericals also. चलो, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, normal molar mass by observed molar mass. देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है, ये molar mass and COLLIGATIVE-PROPERTIES उल्टा क्यों हो गया? देखिए नॉर्मल जो ऊपर था वो नीचे आ गया ना, नीचे नहीं आ गया, नीचे आ गया। यस। तो पहले ये दोनों को देखो, पहले आप दोनों में से एक को तो याद रखना है, ठीक है, तो आप नहीं तो यहाँ से भी याद रख सकते हो, ये सबसे best way of remembering the formula. Actual number of particles और स्पीसीज, मतलब ब्रेक होने के बाद बाय ब्रेक होने के पहले एक्सपेक्टेड नंबर, है ना। तो, तो ब्रेक होने के बाद, ब्रेक होने के बाद जितना भी होगा मोलर मास, उसको मैं क्या मान सकता हूँ, normal molar mass. And expected मतलब जो आपने ऑब्जर्व किया था, समझ रहे हो ना। बट ये ऑब्जर्व्ड COLLIGATIVE-PROPERTY और मोलर मास उल्टा क्यों हो गए? You take any molar, you take any COLLIGATIVE-PROPERTY. Suppose मैं एलिवेशन बॉइलिंग पॉइंट ले लिया, डेल्टा टीबी, इसका फॉर्मूला क्या था guys, I into K B into M था ना, के बी इंटू एम था ना। तो एम के जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, एम मीन्स what, molality है ना। तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, delta T B is directly proportional to molality. Molality को क्या लिखा जाएगा, number of moles of solute लिखा जाएगा बाय मास ऑफ सॉल्वेंट लिखा जाएगा, लिखा सकता है, लिखा जा सकता है। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, delta T B is directly proportional to number of moles of solute लिख सकता हूँ ना, लिख सकता हूँ। Number of moles of solute की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, given mass of solute by molar mass of solute लिख सकता हूँ ना, given mass by molar mass ना। Delta T B is inversely proportional to G M by M M ना, है कि नहीं, G M by M M. तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपका जो COLLIGATIVE-PROPERTY था delta T B COLLIGATIVE-PROPERTY ना, एलिवेशन बॉइलिंग पॉइंट, वो inversely proportional to molar mass हुआ कि नहीं? ध्यान से देखिए, inversely proportional to molar mass हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। Delta T B is inversely proportional to molar mass हुआ कि नहीं? यस। तो इसलिए COLLIGATIVE-PROPERTY जो है आपका मोलर मास का उल्टा है, रेसिप्रोकल है। और यहाँ से भी आप देख सकते हो, ये आई जो है मोलर मास से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कैसे हुआ?
है ना, मोलर मास जो है ना, आ, मैं मैं ये फॉर्मूला से क्या क्या लिया, इसको लिया और इसको लिया, है ना, इसको लिया और इसको लिया। आप क्या कर सकते हो, आई एंड एम को समझ सकते हो, ले सकते हो। पहले इसको समझ जाइए। जब मैं delta T B and M को लिया तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना एम के जगह में, फिर इसको number of moles of solute ले लिया, number of moles directly proportional to और inverse proportional to molecular mass of solute आया। इसलिए हमेशा याद रखिए COLLIGATIVE-PROPERTY एंड आपका मोलर मास जो है वो हमेशा ऑपोजिट रहेंगे। COLLIGATIVE-PROPERTY एंड मोलर मास क्या होंगे, हमेशा ऑपोजिट रहेंगे, रेसिप्रोकल रहेंगे, इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहेंगे। इसलिए आप देखिए यहाँ फॉर्मूला पर, फॉर्मूला में देखिए नॉर्मल मोलर मास ऊपर है, COLLIGATIVE-PROPERTY कहाँ चला गया, नीचे चला गया, नॉर्मल COLLIGATIVE-PROPERTY। एंड नीचे में जो ऑब्जर्व्ड मोलर मास है, नेक्स्ट फॉर्मूला में देखिए ऊपर में आ गया ऑब्जर्व्ड COLLIGATIVE-PROPERTY। ये दोनों फॉर्मूला ऐसे इंटर रिलेटेड हैं, समझ रहे हैं, ये दोनों फॉर्मूला ऐसे इंटर रिलेटेड हैं, ठीक है। ये आपका एक प्रूफ हो गया, ठीक है। मैं आपको घर पे करने वाला था, करने, करने के लिए बोलने वाला था, लेकिन चलो टाइम नहीं बचेगा आपके लिए, उस टाइम भी चले जाएगा। You need to put your energy in numericals, है ना, not in this. सो इसलिए मैं आपको बता दिया। दूसरा मैं आपको क्या प्रूव करना था, इन दोनों के बीच में तो इंटररिलेशन आपको बता दिया है ना, इन दोनों के बीच में कैसे molar mass and COLLIGATIVE-PROPERTY क्या होते हैं, इनवर्सली रिलेटेड होते हैं। वैसे आपको क्या जानना है कि आई जो है इक्वल कैसे हुआ नॉर्मल मोलर मास है ना। सो आपको ये भी पता है ना कि मान लीजिए delta T B is equal to हमने क्या लिखा था, I into K B into M ऐसे लिखा था। एम में हम लोग क्या लिख रहे थे, है ना, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, I is inversely proportional to, मान लीजिए डेल्टा टी बी आप कांस्टेंट माने हो, ठीक है, ये भी कांस्टेंट माने हो, इसको कांस्टेंट मानना पड़ेगा इन दोनों को रिलेशन पाने के लिए, है कि नहीं, मानना ही पड़ेगा। So inverse proportional to one by N होगा ना, तो अगर एम इधर आएगा तो एम की जगह में क्या लिखा जा सकता है, number of moles of solute लिखा जा सकता है by volume of mass of solvent. Number of moles of solute की जगह में क्या लिखा जा सकता है, molar mass of solute by given mass of solute लिखा जा सकता है ना। तो मोलर मास से क्या हो रहा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो रहा है कि नहीं, मोलर मास से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो रहा है, समझ में आ रहा है। इसलिए हम लोग क्या लिख रहे हैं, normal molar mass by observed molar mass, ठीक है, नॉर्मल मोलर मास बाय, अब ये देखिए आई जो है नॉर्मल मोलर मास से रिलेटेड है, नॉर्मल मोलर मास से रिलेटेड है, समझ गए, ठीक है। और भी डिटेल में हम लोग आगे जाके डिस्कस कर लेंगे इन न्यूमेरिकल्स। तो मैं आपको इंटर डिपेंडेंसी बताया, आपको सबसे बेटर है आई का फॉर्मूला किसको याद रखने का, तीसरा वाला। एंड ये दोनों ज़्यादा यूज़ नहीं होते हैं, जब यूज़ होते हैं तो हम लोग डिस्कस करेंगे न्यूमेरिकल्स में, आप सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इतना याद रखिए, I is directly proportional to normal molar mass, molar mass is inversely proportional to COLLIGATIVE-PROPERTY, इसलिए नॉर्मल मोलर मास ऊपर लिखिए तो COLLIGATIVE-PROPERTY नॉर्मल वाला नीचे चले जाएगा, अगर नॉर्मल वाला ऊपर है तो ऑब्जर्व मोलर मास ऊपर रहेगा, तो सॉरी नीचे रहेगा, ऑब्जर्व COLLIGATIVE-PROPERTY ऊपर रहेगा।
क्लियर? ये सारे फॉर्मूलाज खाली डिराइव्ड, डिराइव्ड हैं, उतना ज़्यादा टेंशन लेने का नहीं है आप अगर जब तक अप्लाई कर पा रहे हो न्यूमेरिकल्स में। So next video will be, the next video itself will be on based on the numericals of all this, and इसके ऊपर क्वेश्चन श्योर शॉट है इन एनी एंट्रेंस और in your board exam. Okay, thank you very much for attentive hearing.